वाका जान चुके हैं उसका नाम है लारेंग बल ठीक है गतिमान आवेसित पड़ को लगने वाले बल को क्या कोते हैं लारेंग बल होते हैं और उसका लगता है या इस इसे फार्मूला के मितीर के ही जुंभ की छीकर में की अगर कोई आवेसित कर्ण कोकिक और अगर वैदू छेत्र है और उस गचीघ मसबंछ से पर बल्त करता हो थिसकी शेत्र है तो वेदुच्छेतों और जाएं और उस अस्थान पर भाईदुच्छेतों को वहां पर यह तो कि इसक्छेतों आ knows और वैदू छिलता है तो बैदू लगेगा दोनों लगेंगे तब उस सवस्था में उस आवेशित कड़ पर लगने वाले बल का परड़ामी क्या होगा और कि सवस्था में किस कड़ी संट तरा वह आवेशित कड़ बिना अपने मार्ग से मिचिलित हुए तो आवेशित कड़ है तो कोई आवेशित कड़ है क्यूं इस आवे से खड़ पर लगते हैं लारे जुमल आप देखी रहे हैं इसको वेक्टर रूप में चाहेगा तो दिसकते हैं क्यूं क्यों निकालने के बाहर और क्यों कि निकालने के वाहर बैर तरब करको क्योंकि बढुक्त है क्यों प्राइब। क्यूं साइफ जा विश्ъी बडाब। और यह वाला वाल है वह क्यों प्रादर होगा अठाट कि यह अगर किसी अस्थान पर यह दोनों प्लक करेंगे करेंगे और दोनों प्लों को हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा क्यूं वी क्रास भी ऐसे क्यों दूफी क्रास भी हो जाएगा यह पढ़ना वाल हो गया प्लस दूसरा वाल हो जाएगा क्यों यहीं संकूर पर कारेंगा इस पर उसक्रण पर नवें लगें उसका अगर आपने मार्क से आहें को प्रतिबद बताईए कि वह अपने मार्क से बिना अब दोटल फोर्स है यह सुन नी हो जाए तोटल फोर्स आपका सुन नी हो जाएगा तब वह अपरण बिना विच्रित हुए सीधि अपने मार्ग पर जाएगा इसको जीरो कर देए जीरो इपल्ड हो जाएगा वी क्रास भी प्लस क्यों इबराबर बिश्चिणा है क्यों का मलेकर आप अपनी है क्या मिलेगा वेकर वेक्ट भी प्लस तकति ऑप बराबर जीरो ऐसे होगे अगर दो राश्यों का जो योग है अगर दो राश्यों का जो योग है वह सून है इसका मतलब कि दोनों जो विक्तर है वो परसपर बराबर है और परिवाण में विद्धित दिसा परें दोनों जो है वह परिवाण में बराबर है जैसे अगर मैं सकते प्लस विक्तर भी इस इकोई टू जीरो है अगर विक्तर विक्तर दी जो जीरो है इसका मतलब विक्तर विक्तर बराबर है और उसकी दिसाएं जीए इसलिए अगर दोनों सरिष रास्टियों का जो योग है वह सुन्यों रभा है इसका पत्ब दीख रास्टियों और विक्तर पी यह दोनों एक दिशा में होगे और परिमार में पराबर होंगे और दिशा में ब्रिच होगे मैंत्मेटिस्थ पढ़ोगा आपमने एक रास्टियों होता है उसकी दिशा एबर दोनों के लंबे अधर की दिशा क्या होगी इसके लंबी इधर की दोनों मसरे बात को जैसे अगर ऐक राज की जिशा होगी यो पर ठीखकी दोनों पर लगती है वैसे बी जो सरीश मारा आएगा उसकी जिशा ऐसी होगी जो भी पर भी लगतों है और अगर अगर वह किसी के विक्तरी दिशा में यह भी तो है इसका विपटर फिर नगवा बीपर भी लंग होगा एगर वी पर विलम और चुंधी चट्की दिशा जो होगी वह 22 शित्विशा के लंबोत होगी और बीट की विशा है वह इसके भी लंगोद होगी क्योंकि यह दूनों का जैसे ए पूरत तरफ है कि जो है उत्तर तरफ है एक राज भी करेंगे उपर आ इसी के भी प्रेंट नीचे वाला निगला हुआ है अब ये वाला इस पर भी लंग है यहाँ से ऐसे निगला यहां पर ठीर वी और पी तीनों लंग होने चाहिए वैजी कर्या इस चुनी शिर्द की थिसा और वी का मतलत गठ्मान आव इस कड की रिसा तीनों चीज़ां दिएगा वैतु शेत की निशा चुमकी शेत की निशा और गत्मान आवेशित कड़ की निशा तीनों इसमें पर लंब हो तब जाकर के जो पड़्डामी बल है उस आवेश पर वो स्कून नहो सकता है जैसे वैतु शेत कराप का पूरव करफ है चुमकी शेत उत्तर तरफ है जो लंबोत हो गए तो जो गत्मान आवेशित कड़ है वो इसके उर्धवाधर उपर नीचे गत्री करना चलिए और कहीं गत्री करेगा चुमकी शेत उसका जो बल होगा पर आप सुन नहीं हो सकता इसका मतब अगर आप चाहते हैं कि दोनों वैतु शेत चुमकी शेत लगे हो उसके बाद भी वो कड़ अपने उपर बल काथ को न करे और बिना महसूस कि ये बल को वो चलता चला जाए तो उसकी विश्वश्वात वार दोना जो है, तोणी की शिवश्व के भी वह लंगोध होनी चाहिए और पैदु भी क्राजिक पाहा होगे मान भी क्राज बीकरीट होगी कि दिमान बराबर होगा दोनों का अर्थात भी पल्टों हो जाएगा की भाईगी अर्थात जो आवेशित कड़ है वो कितने वेग से रखिमान करें वो ही भित्स होगा वेशित की तिप्टा और तुनकी तिप्टा का जो अनुपात आएगा उस अनुपात के वराबर जो वेग बनेगा वेशित की तिप्टा कुछ दी रहेगी और तुनकी तिप्टा दी रहेगी दोनों को भाग देने के बाद जो वेग आएगा उतने वेग से वह गतिमान हो उत तो आवेशित कड़ बिना प्रभावित हुए या बिना उस पर कोई बल आरूपित हुए वह अपने राश्ते पर चलता चला जाएगा इसको अपनोट भी कर सकते हैं ठीक है इसको अपनोट मिले सकते हैं कि यदि वैतुत एवं चुमकी छेत्र दोनों के आरूपित होने पर गतिमान आवेशित कड़ दोनों के लंगवत दिशा में दोनों के लंगवत दिशा में वी इसकोल टू एपान बी वी इसकोल टू कैट्चल एपान बी के वेग से गति करे तब उस पर कारे रख परिडामी बल का मान सुन्न होगा तब उस पर कारे रख परिडामी बल का मान सुन्न होगा तथा उसका पत्र आपरिवर्दित रखेगा तब पत्र आप अलिवाट करेंगा मैं अग्षों मैं अगरे टोपिक है एक सबान प्रूटी छेटर में एक समान चुपी शित में इस्ठित धारावाई चालक पर बल एक समान चुंकी शेट में इस ठीट धारावाही चालक पर बन मालने के यहां कोई चुंकी शेट है जिसकी विशा ब्लैंगोड के तल के लंगवत बाहर से अंदर की तरफ है इस एक समान चुंकी शेट में यह लंबाई का इस एक समान चुंकी शेट में यह लंबाई का एक धारावाही चालक रखा हुआ है इस एक समाज चुंकी शेट में यह लंबाई का धारावाही चालक रखा हुआ है इस धारावाही चालक पर किजातना बल का भल करेगा यह को बल मुतने का बनान गला में कि धारावाही चालक की देतना anthropology contain आर्थास जिस दुल्की शेत्र में यह थारा और रखा हुआ है उस दुल्की शेत्र की कि दिपटा क्या है बीन है और यह लगबाई का चलाख है जिसमें आई धारा प्रवाई हो रही है और यह कुझालाख हमारा चो कुपीर से रिशा से ठीका बोर बनाते हुए चालख हुआ है आपको देना कि इस भारा के प्रभाईख होने से कि चालख से इतना प्रभाई देन यह नहीं पता है वह बल्व को निगाल रहा है जाएंसे बाते हैं जब यहां से आदा का प्रवाहरा हो रहा है तो इसका मत्तब है कि इसके भीतर से आवेशों का प्रवाहरी हो रहा है आवेशों की प्रमा की एकर कोई धरा बोलते हैं तो अगर जो है आवेश धरा बह रहे हैं इसका प्रमा की भीता से आवेश भीता हो रहा है चाला को छोड़ दीजिया चाला काम यहां पर नहीं है चुम्खी शेत्र में अबैशिक कर्ड़ मता है तो उस आवेशिक कर्ड़ करता है कितना बलकाइ करता है यहाद के बराबर यह पल्टो यह दे रहे हैं क्योंकि यह बैस्ट कर निकालना है तो बात में उसको यह कर देंगे हम तो यहां पर वादमान आवेस कर्ण पर हो जाया या राया या पर्राइब की वीडिस साइंच वीटा है यह क्या है यह आवेस हो जारहा है उस पर बल रहा है तो ऊसे इप्क्तान हीट आवेस इत्पांна हो जाए राएगी शुप कि तरह दोके होने फटावर मतने होगा तो बाथ यूझा इस तो प३ IT उने ऊंपिछ कंग में चक्क्णrien जाएगी तो उस तमय जो द्रव आवेश का वेग होगा वह अप्वाह वेग या अनुमन वेग की बरावर होगा तो ई गोल्ट वो जाएगा वीडी माफिज़े प्यूक्ति जगा और उसका वेग हो जाएगा वीडी और यहां पर साइंट विटा यह क्या है एक एक सिंबल इन पर शाम करने वाला पर है एक अपेरे लिट्रान पर तार्य करने वाला पर है यह अप्डैस और यह अप्डैस की वैल्यू है इसमाल इवीडी पी साइंट कितने केट पर नहीं हुआ ठीक है कि अब कि पूरे चालँ के जो यह लागा रहां पड़ेगा रहा है इसकी लंबाई जया है तो यह हो गया अपका इसकी जगां हो गया कि लंबाई आपकी रुबाई यल तो आइकन कितना हो गया चालक का आइकन हो जाएगा एक गुड़े यल चालक का आइकन हो गया इतने मुक्ति लिप्तान हो जाएगे संठा यन है तो आइकन का पूरिगों कितने हो जाएगे चालक में कुल मुओक लप्रान्युशायεια में सब्सक्रांब तुम सब्सक्राइब करें तो कुल बल हो जाएगा सब्सक्राइब क्या करेंगे एक रिप्राइब है इसी में हम बुड़ा करेंगे कि यह संपूर रिप्राइब करेंगे और यह इंटू फीडी इंटू पीडी इंटू शायंस के यह एक रिप्राइब करेंगे वाल अब यहां जीदेगा अब आप पढ़ें हैं आप वाग वे का फावुला बितु धारा में और अपवां में को सम्थ होता है कि आप अफ़े पढ़ा है आद कि इस इसका न था आप रहा है तो यह आप रहे हैं जाना करें रहें हैं सब्रक्राइब यहीं चालक पर कारे करने वाले बर का फर्मूला होता है यहां से चुम्पी शिंकिति प्रता को परिभासिति किया जा सकता है अगर खीटा का पर नंबे कर दिया जाए अगर खीटा का पर नंबे कर दिया जाए अर्ठास जो चालक हमारा है वह जुक्ति शिंकिति किरिशा के लंगोत रख दिया जाए ठीक है तो उस अवस्ता में इस आए आई यानि बी तो बी की मैल्यू क्या हो कि यह अपान आई यह जाएगी अपार प्रता है वह जाएग से पर दिया जहां आई जो रहा है और यह पांद एक एंट्र ने ले लें अर्फाथ चालक हमारा है इसकी लंबाई एक हृटल ले दिए जाए और उसमें एक ऐंपिर की धारा प्रवाहिद कर दी जाए एक ऐंपिर की धारा प्रवाहिद कर दी जाये और चालक की लंबाई देट ले दिया जाए तो उस सवस्ना में B e is equal to Y f हो जाएगा अर्थाद चालक पर जो बल कांग करेगा उसी को हम चुमकी छित्की दिपकट हैंगे अर्थाद एक बिंटर लंबे और एक एक अधरी धारत वाई जिस चालक में वो अर्थाद ऐसे इसको बोलेंगे हम कि चुमकी शेतिकी दिशा के लंबोत रखेंगे एक कांग लंबाई के हारावाही चालक जिसमें एक अर्थाद की हारावाही चालक जिसमें एक अर्थाद की हारावाही हो रही हो ठीक है उस चालक पर जो बल कारिकरता है उसे उस बिंटर पर चुमकी शित्की दिपकटा कहा जाता है ठीक है अर्थाद किसी चुमकी शित्की दिशा के लंबोत तो आप देखे हैं लंबाय का मात्रमीटर है इसका मात्रमीटर का मात्रमीटर है इसको टेसला ही कहते हैं ओने सभी कुछ विस्त को बोलते हैं और और यह आघर और अपृष और मात्रक सर देखलो जहां और जो है τουिति हमात्रक है। माइनस चार नुट्र पर की बिंटर होता है यह दर्शाती माइनस चार टैसला भी कर सकते हैं तो यह किसी धारावाही चालक पर करने वाले बल का फार्मूला है और इसकी दिशार जात करनी हो आप फ्लेमिंग के बाएं चात के नियम से जात आ सकते हैं फ्लेमिंग के बाएं चात के नियम के अनसार ये किसी चालक को ठीक है किसी चुब्की चैय। तिम्रे रखा अगया हो और उस चालक znay वाले बल के रिषा को आ व्यां करना है तो हम क्या कर सकते हैं कि फ्लेमिक के बाए हाथ के विए हुए अर्सार उस बल कि ईसा हम ज़सा ही तरदनего है। इस तरदनी अगोली को चुमती उसामें रख सेञेंगे। और यह मज्मा अगली है यह चालक में यह उसी और बार वाहि चालक पर पर लगने वाले बोलोग को अभ्यात करते से उसी प्रताव यहां पर जो है आप किसी भारावाहि चालक पर कारे करने वाले मलीरी साथ को भी गयार कर सकते हैं और वो यह कौंसा है इस फ्रेंडिंग के बाई हां का निए जाले को अब हम इसका आंतिन टापिक है चैन्ट का वह पढ़ेंगे कि इस चंडर का अंतिन टापिक्स है दो लंबेश लिए धारा वाइस चालकों के भी धारा वाँ पर बल कर दो दो चालक कमाने पास हैं अच्छी समझेगा दोनों चालकों के बीच की डिस्टेंस है आप गया दो आप नहीं अहुत है और यह चालक घूपर दोंबाई घूपर निया पयए लंबाई वाइस लीकेश घूपर और नहीं िये ऑडता है आइड़ कालता है कि अबबावा सब्सक्राइब आपकर तक करेंगे और इसे में या लम्बावा करें पेड़ को पे जो वाले बेदाय करें इस भी आप नार्ब करेंगे किआ सबसब्सक्राइब करते तै helps को दिना में , कि यहांक और तो एक समार प्रूबचार में हारा रहा है क्यों क्युक्षित गाल है इस को स्भूत जोवस्त और पर जाए है है और दूसरा हमारा वारा है इसमें घारा बारी है आज़े तो दूनों पर बढ़ाँ करेंगे इस बल का करेवाणत क्या होगा यह जानना है और इसके साथ आधके परीफासा भी आतों जानना दूनिदा क्याлем हो जाएगा वीडियो बड़ा मजाएगा पूर नहीं उपाएगा तो इसको जो है अगलेवार टाफिक पर सामिल करेंगे निमेरिकल आप लगाये रखेंगे तो यह अंतिन टापिक है बुश्चिछ से 10-10 मिनट में खतम हो जाएगा अगला टापिक जो है अगला जो है आप निमेरिकल बडռा यह झाएगा कि फियुथ हया